तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, कैसे हो आप लोग? भाई स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज हम बात करने वाले इस बाइक के बारे में, Hero Karizma XMR new launch है। कंपनी ने क्या क्या बदलाव किए हैं, तो कंपनी में कंपनी ने इसके इंजन में क्या क्या स्पेसिफिकेशन दी है, इसके अंदर जो मीटर दिया है डिजिटल पूरा का पूरा बदलाव किया है, पूरा चेंज किया है, तो इन सब के बारे में बात करेंगे। उससे पहले मैं आपको कलर के बारे में भी तीन चीज़ें बताऊंगा, सॉरी दो, एक चीज़ बताऊंगा। तीन कलर इसके अंदर ऐड किए गए हैं। सबसे पहला रेड, दूसरा ये ब्लू, ये येलो, और तीसरा ये ब्लैक। तीन कलर अवेलेबल है। वेरिएंट इसमें सिर्फ एक ही दिया गया है, स्टैंडर्ड। ओके, तो भाई डिटेल में बात करेंगे, ब्लैक वाली बाइक के बारे में सारी स्पेसिफिकेशन दूंगा मैं, ठीक है। सबसे पहले हम चाबी से स्टार्ट करेंगे। चाबी इस तरीके की आपको कंपनी ने दी है, दो चाबी हैं, सेम है, तो कोई सिंपल सी चाबी है एकदम पहले वाली की तरह ये। वैसे तो ये ज़्यादा कुछ इसमें नया नहीं है। हीरो का यहाँ पे लोगो मिल जाता है और हीरो की बैजिंग करेंगे भाई फ्रंट की। सबसे पहले फ्रंट में आपको यहाँ पे डीआरएल देखने के लिए मिल जाते हैं, बड़ी बड़ी सी, बहुत ही बढ़िया लुक दिया गया है। अंदर ही प्रोजेक्टर मिल जाएंगे आपको देखने के लिए, और एक बीच में एलईडी इसमें आपको देखने के लिए मिल जाती है, जैसे कि ये वाला इसका लुक आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। सबसे बढ़िया बात है भाई, ये मस्त लगी चीज़, ठीक है। इसमें एक चीज़ और मिलती है, हज़ार लाइट का इसमें ऑप्शन मिल जाता है, जो कि एलईडी के साथ पूरा इंडिकेटर का सेटअप यहाँ पे आपको मिलता है। बीच में हीरो का लोगो यहाँ देखने के लिए मिल जाएगा, ब्रांडिंग है। ये जो वाइजर है इसका, इसमें एडजस्टेबल मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको हीरो की ब्रांडिंग अगेन। बात करेंगे भाई टायर्स की, तो टायर्स में इसमें आपको यहाँ पे अस्सी आर सत्रह का एम आर एफ का टायर देखने के लिए मिल जाता है, जो कि एक बहुत बढ़िया प्रोफाइल है। ड्यूल चैनल एबीएस के साथ रिफ्लेक्टर, टेलीस्कोपिक यहाँ पे सस्पेंशन मिलेगा देखने के लिए, तो ये चीज़ बहुत बढ़िया दी गई है। और भाई डिस्क ब्रेक आपको देखने के लिए मिल जाता है, ड्यूल चैनल एबीएस, तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा सेफ्टी फीचर्स बहुत बढ़िया। टायर की ग्रिपिंग काफ़ी वाइड वाइड सा टायर दिया गया है, इस तरीके का अलॉय इसमें आपको देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी बढ़िया लग रहा है। साइड प्रोफाइल की बात करेंगे, साइड से आपको साइड में देखेंगे आप तो एक्सएमआर की यहाँ पे आपको बैजिंग देखने के लिए मिल जाएगी, जो कि आपको कलर टू कलर हर कलर में अवेलेबल होगी, तीनों कलर्स में आपको देखने के लिए मिल जाती है। फ्रंट में जो आप ये डिस्क ब्रेक देख रहे हैं, तीन सौ एम एम का यहाँ पे डिस्क ब्रेक देखने के लिए मिल जाता है। वहीं पीछे की ओर देखेंगे, टायर साइज़ की बात करूँ मैं, एक सौ चालीस सत्तर आर सत्रह का टायर साइज़ मिल जाएगा। इसमें ड्यूल चैनल एबीएस, तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें देखने के लिए सेफ्टी फीचर वाइज बहुत ज़्यादा मिल जाती है। बढ़िया आपको ब्रेक कैलिपर्स भी देखने के लिए मिल जाएंगे दोनों साइड, फ्रंट एंड रियर में dual channel ABS with disc brake की चीज़ देखने के लिए मिलती है। तो ये सेफ्टी फीचर मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। अब थोड़ी सी बात करेंगे हम इंजन के बारे में। इंजन इसका आपको बढ़िया एकदम गोल्डन कलर में कवर्ड टाइप का दिया हुआ है, बहुत बढ़िया लग रहा है। और इसमें मैं आपको बताऊं, दो सौ दस सीसी का B S six second phase air cooled engine मिल जाता है, जो कि आपको 25 बी एच पी की पावर आपको जनरेट करके देता है। तो ये चीज़ बहुत बढ़िया लगी मुझे। आर वन फाइव से कंपेयर करेंगे तो भाई उससे ज़्यादा ही पावर इस गाड़ी में मिल जाएगी आपको देखने के लिए। और सस्पेंशन के पीछे की बात करूँ तो इसमें मोनोशॉक सस्पेंशन आपको दिया हुआ है रेड कलर में, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। फुटरेस्ट इसमें आपको इस तरीके का देखने के लिए मिल जाता है, बहुत ही बढ़िया। और फ्रंट वाला ये आपको पहला रबड़ ग्रिप के साथ देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे ब्रेकिंग सिस्टम और यहाँ पे इस तरीके की बेजिंग यहाँ मिल जाती है एस की, ठीक है। तो ये पूरा सेटअप भाई बढ़िया है। और ये यहाँ पे अपना एग्जॉस्ट हो गया, पीछे के ब्रेक्स के लिए यहाँ पे ऑयल की जगह दे रखी है। यहाँ पे पूरा फीचर्स यहाँ पे इस तरीके डेवलप किए गए हैं। ये सारी चीज़ें बदलाव है भाई, पहले वाली गाड़ी में ऐसा कुछ भी नहीं आता था, पूरी की पूरा सेटअप ही चेंज कर दिया गया है। पीछे से प्रोफाइल ये नज़र मारो भाई आप, टेल लाइट क्या लाजवाब कंडीशन, क्या लाजवाब डिज़ाइन दिया गया है, बढ़िया। यहाँ पे पूरा का पूरा एलईडी का सेटअप दिया गया है, बढ़िया है, एकदम मस्त है, बढ़िया लग रहा है। नीचे नंबर प्लेट की प्लेसमेंट आपको देखने के लिए मिल जाती है, ऊपर हीरो की ब्रांड। पूरा का पूरा मडगार्ड का सेटअप आपको पीछे का इस तरीके का इस गाड़ी में देखने के लिए मिल जाता है, जो कि बहुत ही बढ़िया यूनिक है, बढ़िया है। टू दो सौ दस सीसी यहाँ पे ब्रांडिंग आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाती है। ये चीज़ बहुत बढ़िया लगी। कलर इसमें तीन ही अवेलेबल है, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ, ब्लैक है, रेड है और ये येलो है। सॉफ्टनिंग कुशिंग बहुत बढ़िया, सीट्स की डबल सीट मिल जाती है। यहाँ से आप इसको लॉक अनलॉक कर सकते हैं सेकंड की से। और इसके नीचे थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है, आप टूल किट रख सकते हैं, ठीक है, गाड़ी के पेपर्स भी रख सकते हैं। करिश्मा की ब्रांडिंग, फ्यूल टैंक इसके अंदर आपको 11 यानी 11 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। यहाँ ये वाला पार्ट जो है करिश्मा की ब्रांडिंग के नीचे ये पूरा मेटल का है और बाकी प्लास्टिक में। XMR की बेजिंग यहाँ पे दी हुई है, इस तरफ भी उस तरफ भी बढ़िया है। अब आ जाता है थोड़ा सा मीटर पे, मीटर के बारे में थोड़ी बात करेंगे भाई हम। तो ये जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है इस तरह इसकी बात करेंगे। यहाँ पे पहले ये देख लीजिए यूएसबी की कनेक्टिविटी यहाँ देखने के मिल जाती है। जो इसके पूरे ये स्विचेस दिए हुए हैं, ये पूरे स्विचेस में इसके लाइट्स मिलती हैं आपको, तो ये चीज़ बढ़िया है। वैसे पल्सर में भी ये वाला ऑप्शन आता है, काफ़ी पहले से ही आ रहा है तो ये, बट फिर भी अच्छा है, अच्छा लगता है, नाइट में भी बहुत बढ़िया लगता है। इसकी जो भाई यहाँ से पूरा इस तरीके का देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे ये सारे स्विच जो मिल जाते हैं, यहाँ से आप इसको अपने क्लस्टर को कंप्लीट कर सकते हैं। इंडिकेटर का नीचे हॉर्न का, यहाँ पे सारे स्विचेस यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। राइट की ओर देखेंगे आप तो यहाँ ऊपर ये वाला हज़ार लाइट का स्विच मिल जाता है और यहाँ पे इंजन किल का यहाँ पे स्विच जो मिलता है, इसी के अंदर आपको सेल्फ का भी ऑप्शन मिल जाता है। अब आते हैं भाई अपने यहाँ पे स्पीडो, यहाँ सॉरी यहाँ पे मीटर में देखेंगे आप ऊपर न्यूट्रल, ठीक है भाई, साइड स्टैंड की जानकारी और आपको बैटरी की जानकारी, ठीक है, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिख रही होंगी। यहाँ पे भाई हज़ार लाइट का ऑप्शन, इंडिकेटर का ऑप्शन, एबीएस का ऑप्शन, सारी चीज़ें मिल जाती हैं। तो भाई ये पूरा हमारा वॉक ओवर है पूरा जो मैंने आपको दिखा दिया, इस तरीके की हमारी ये बाइक मिल जाती है। दो लाख से ढाई लाख के बीच में समथिंग इसका प्राइस है बाइक का, दो से ढाई के बीच में एग्जैक्ट तो मैं नहीं बता सकता, अपने एरिया के अकॉर्डिंग आप गूगल पर जाके चेक कर सकते हैं। तीन ही कलर अवेलेबल है, स्टैंडर्ड एक वेरिएंट लॉन्च ही किया गया है इसके अंदर जो सिंगल ओनली है, ठीक है। पीछे से फ्रंट से मैंने साइड से पूरी डिटेल दे दी है आपको बाइक के बारे में। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना हमारे चैनल को, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो भाई सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाना।
एक चीज़ और बता देता हूँ, जो इसका ये मडगार्ड है ये भाई एडजस्टेबल है, यहाँ से इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं, यहाँ पे इसके लिए बटन भी दिया गया है। तो ये चीज़ बहुत बढ़िया है, ये I think एक यूनिक फीचर है जो और किसी बाइक में अवेलेबल नहीं है। मैंने तो देखा नहीं है, आपने देखा है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। यहाँ से सारी चीज़ें कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है भाई। तो मैं अब आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो भाई अगेन कह रहा हूँ, ठीक है भाई, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना हमारे चैनल।